Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं ताबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग अपने रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे और आज के इस वीडियो में हम Journal Entry पास करना सीखेंगे इस चैप्टर की। बेसिकली रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर जो है वो बेसिक पर बहुत आधारित है, मतलब बेसिक चीज़ें आनी इस चैप्टर को सीखने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। बहुत कम बेसिक चीज़ें हैं बट वो बेसिक चीज़ें काफ़ी डीप में हैं, तो उनकी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हर एक छोटा सा चेंज हमारे क्वेश्चन में बहुत बड़ा चेंज लेके आता है। सो गाइज इससे पहले वाली जो वीडियो है उसमें बेसिक कंसेप्ट बताया है न्यू सेशन के हिसाब से डीआरआर का और डीआरआई का, तो उसे भी ज़रूर देखना। और अब हम एंट्रीज करना सीखने सीखते हैं। तो सबसे पहले जो एंट्रीज पास करी जाती है, देखो वो करी जाती है इशू के समय पर, ठीक है। तो आपको इशू की एंट्री ज़रूर आनी चाहिए, डिबेंचर के इशू की एंट्री क्या होती है। तो सबसे पहले इशू तीन तरीके से किया जाता है, पार पे, प्रीमियम पे और डिस्काउंट पे। सो गाइस अगर पहली बार मेरे साथ जुड़ रहे हो तो आपको पता है मैं क्या कहने वाली हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए फॉर न्यू मोर वीडियोस। और आप अपने डाउट मुझसे पूछ सकते हो youtube या फिर इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey, ठीक है। अब हम स्टार्ट करते हैं अपने पार की एंट्री। डिबेंचर अगर हमारा सौ रुपये का वैल्यू का है और अगर हम सौ रुपये का ही मार्केट में बेचते हैं तो उसे पार कहते हैं। प्रीमियम अगर वही डिबेंचर हम एक सौ दस का बेचें, डिस्काउंट जब हम उसे नब्बे का बेचें, ठीक है। एंट्री क्या पास की जाती है? सबसे पहले एंट्री होती है bank account debited to debenture application and allotment account, ठीक है। हंड्रेड, अगर हंड्रेड रुपीज़ का डिबेंचर है और लेट करो हमारे पास हज़ार डिबेंचर है तो ये आ जाएगा हमारा वन लाख रुपीज़, राइट। फिर आपको नरेशन भी लिखनी है being debenture debenture application money received, ठीक है। सेकेंड होती है हमारी जब हम ये डिबेंचर एप्लीकेशन मनी का पैसा किसमें डालते हैं, टू टेन परसेंट डिबेंचर अकाउंट। अब ये जो टेन परसेंट है गाइस, ये हमें क्वेश्चन में रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है डिबेंचर का, ये गिवन होता है, नाइन भी हो सकता है, एट भी, ट्वेल्व भी, इलेवन भी, तो जो भी क्वेश्चन में गिवन होगा हमें वो लिखना होगा। और हम क्या लिखेंगे, being application money transfer to debenture account, तो वन लाख। ये हो गया पार का केस, ठीक है। इजी था, कोई मुश्किल नहीं है। आपको पैसा मिला, कहाँ से मिला, एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट अकाउंट से। फिर आपने वो पर्टिकुलरली अपने डिबेंचर में डाल दिया एंड अब आपकी लाइबिलिटी बन गई कि आपने इतना पैसा लिया है। अगर हम प्रीमियम पे करते तो यहाँ पर हम लोग सौ को मल्टीप्लाई करते, हज़ार डिबेंचर को मल्टीप्लाई करते एक सौ दस से, तो हज़ार इंटू एक सौ दस होता एक लाख दस हज़ार, यानी कि हमें जो मनी रिसीव्ड होती वो कितनी होती, एक लाख दस हज़ार। फिर जब हमें ट्रांसफ़र करने का समय होता तो हम एक लाख दस को ट्रांसफ़र करते to debenture account and to security premium reserve account.
दस हज़ार रुपये। कैसे दस हज़ार आया गाइस? हज़ार रुपये, हज़ार debenture into ten rupees premium, ठीक है, तो ये आ गया। और डिबेंचर का पैसा हज़ार इंटू हंड्रेड रुपीज़ का पर डिबेंचर, तो एक लाख आ गया। तो इस तरीके से आप प्रीमियम की एंट्री कर सकते हो। फिर अब बात करते हैं डिस्काउंट की। बैंक में पैसा जो आएगा वो हज़ार इंटू नब्बे के हिसाब से आएगा, तो ये तो हो जाएगी हमारी एंट्री नाइन्टी थाउजेंड से, ठीक है। फिर जब ट्रांसफ़र करने की बात आएगी, क्योंकि हमारे पास तो सिर्फ नाइन्टी थाउजेंड आ रखे हैं, लेकिन हम यहाँ दिखाएंगे पूरे एक लाख। अब प्रीमियम को तो हटा देंगे और जो दस हज़ार का झोल आ रहा है डेबिट साइड, तो मैं पहले इसको हटाती हूँ। To ten percent debenture account में आप डालोगे, आपके पास है हज़ार डिबेंचर इंटू हंड्रेड, ये फेस वैल्यू पर ही लेते हैं हम हमेशा एक लाख। तो ये जो दस हज़ार की कमी डेबिट साइड आ रही थी, ये हम किससे पूरी करेंगे? टू डिस्का डेबिट साइड डिस्काउंट किस चीज़ पर? On issue of debenture account. तो बहुत बड़ा है इसलिए मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रही हूँ। तो हमें एक अकाउंट ओपन करना पड़ता है discount on issue of debenture account, जिसे हम डेबिट करेंगे टेन थाउजेंड से। टेन थाउजेंड कैसे आया? हज़ार debenture multiply by ten rupees का डिस्काउंट, ठीक है। सौ की चीज़ नब्बे में दे रहे हो, इट मीन्स दस रुपये का डिस्काउंट है। तो ये एंट्री इशू की होती है, जो कि बेसिक एंट्री है, आनी चाहिए आपको, क्योंकि क्वेश्चन में वो बोल देते हैं कि आपको इशू से एंट्री करनी है, ठीक है। तो ये क्लियर है। अब आपको एक चीज़ बताती हूँ गाइस, जो भी आप अपने एग्जाम में या कॉपी में आप लोग जनरल एंट्री पास करते हो तो उसका प्रॉपर फॉर्मेट विद नरेशन और नो शॉर्ट फॉर्म के साथ करनी है, अदरवाइज टीचर मार्क्स काट लेती है। यहाँ पे मैं सिखा रही हूँ और मार्जिन की थोड़ी दिक्कत है और टाइम, इसलिए मैं शॉर्ट फॉर्म यूज़ कर रही हूँ। अब हम बात करते हैं मेन रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर की एंट्री। सो गाइज अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी एंट्रीज, जो कि बेसिकली रिडेम्पशन से है कि रिडेम्पशन के समय पर जो हमें डीआरआर यानी कि डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व में जो पैसा ट्रांसफर करना कंपलसरी है वो कितना होता है। तो आपको पता है कि डीआरआर में टेन परसेंट अमाउंट डाला जाता है और वो टेन परसेंट अमाउंट हमारे पास कहाँ से आता है? तो ये टेन परसेंट अमाउंट गाइज वो होता है जो हमारे पास प्रॉफिट बचा हुआ होता है एज अ डिविडेंड बांटने के लिए हम यूज़ कर सकते थे, प्रॉफिट बचा था जो डिविडेंड के लिए हम यूज़ कर सकते थे, बट हम उसे डिविडेंड ना देते हुए क्या बना रहे हैं, डीआरआर बना रहे हैं। तो वही अमाउंट हम डीआरआर में डाल सकते हैं और उसके हमारे पास तीन सोर्सेज दिए गए हैं। First is the general reserve, यानी कि हम अपना पैसा डीआरआर में डालने के लिए जनरल रिजर्व से निकाल सकते हैं। दूसरा डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व, और तीसरा क्या होता है, सरप्लस से। सरप्लस कहाँ से आएगा guys, statement of PNL account.
या स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल कहते हैं जिसे, वहाँ से। तो हमारे पास तीन जगह होती है जहाँ से हम पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। कहाँ पे? डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट में। अब बात करते हैं गाइज, ये तो हो गया आपने अमाउंट ट्रांसफर किया टू डीआरआर, कितना amount? That is ten percent of outstanding debenture. जो टोटल आउटस्टैंडिंग डिबेंचर है उसकी जो फेस वैल्यू है टोटल आउटस्टैंडिंग की, उसका टेन परसेंट हम लोग लेते हैं। ये जनरली कब पास किया जाता है? इकतीस मार्च को। जब भी हमारे डिबेंचर्स ड्यू होने हैं उससे पहले जो भी इकतीस मार्च पड़ता है उस दिन ये एंट्री पास करी जाती है। कौन सी? डीआरआर की। डीआरआर बनाने की तीन अकाउंट आपके सामने है। अगर आपको क्वेश्चन में कुछ मेंशन नहीं होता, आप स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल को डेबिट करते हो और वहां से देते हो पैसा डीआरआर में, ठीक है। और अगर क्वेश्चन में बोला है कि हमारे पास पैसा जनरल रिजर्व से ट्रांसफर हो रहा है या फिर इधर से डिविडेंड इक्वलाइजेशन से, तो आपको वो यूज करना है। अब हम आते हैं गाइस, जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, सो इन्वेस्टमेंट की क्या एंट्री होती है? तो इन्वेस्टमेंट करने की बहुत सिंपल सी एंट्री है। हमारे पास से इन्वेस्टमेंट होती है जिसे हम डिबेंचर रिडेम्पशन इन्वेस्टमेंट के नाम से जानते हैं। और कहाँ से पैसा जाता है? टू बैंक अकाउंट से। तो हमें डीआरआई को डेबिट करना होता है और बैंक को क्रेडिट करना होता है। कितना परसेंट होता है गाइस? फिफ्टीन परसेंट, ठीक है। अब ये कब पास किया जाता है? तो उन्होंने बोला तीस अप्रैल, एक अप्रैल से तीस अप्रैल के बीच में किया जाता है। बट हमें अगर क्वेश्चन में कोई डेट मेंशन नहीं है तो हम एक अप्रैल लेके चलते हैं। क्या लेके चलते हैं? अप्रैल। अदरवाइज क्वेश्चन में बोल देते हैं कि हम इस दिन इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो आपको डेट गिवन होगी, ठीक है। बट जो जनरली डेट होती है वो ऑन और बिफोर, बिफोर थर्टीएथ अप्रैल होती है, ठीक है, यानी कि तीस अप्रैल या फिर उससे पहले हम डीआरआई बनाते हैं फिफ्टीन परसेंट। अब यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट किसका? तो फिफ्टीन परसेंट आपके outstanding debenture of current year, यानी कि अगर आपके टोटल दस लाख के डिबेंचर ड्यू हो रहे हैं तो डीआरआर तो पूरे दस लाख पे बनेगा, लेकिन करंट ईयर में हम सिर्फ पाँच लाख का पैसा दे रहे हैं तो हमारा डीआरआई पाँच लाख पर बनेगा, क्योंकि डीआरआई जो डिपेंड होता है वो outstanding debenture of the current year पर डिपेंड करता है। तो ये चीज़ दोनों में डिफरेंस है जो आपको समझना है। इसके अलावा गाइस थर्ड जो एंट्री होती है हमारी वो इंटरेस्ट रिसीव जो हम करते हैं डिबेंचर पर, तो वो क्या एंट्री पास होती है? देखो बहुत आसान सी है, आपके बैंक में पैसा आता है, आप बैंक अकाउंट को डेबिट करते हो टू इंटरेस्ट अर्न्ड, यानी कि आपने जो कमाया account, that is being interest earn from the investment, आप नरेशन लिख सकते हो, ये इंटरेस्ट की एंट्री है। फोर्थ होती है ऑन रियलाइजेशन ऑफ इन्वेस्टमेंट। जब भी आप इन्वेस्टमेंट बेचोगे, और कब बेचोगे? जब हमारे डिबेंचर की ड्यू डेट है, हमें उसे पैसा देना है। तो नॉर्मल एंट्री एसेट बेचने की क्या होती है? Bank account debit To debenture redemption investment account. Narration में क्या आ जाएगा, बीइंग इन्वेस्टमेंट सेल या रियलाइजेशन वर्ड यूज करोगे तो वो ज़्यादा बेटर लगता है। Being investment realise at the value of this जो भी होगी वो आप लिख सकते हो। इसके बाद है गाइस जब रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर आता है, यानी कि अब आपने पैसा भी निकाल लिया बैंक से, अब बात आ रही है डिबेंचर होल्डर्स को उनका पैसा देने की, ठीक है। तो देने से पहले हमें ड्यू करना होता है कि हाँ भाई हम आपको पैसा दे रहे हैं। तो देखो डिबेंचर जब भी पे किए जाते हैं वो पार पे कर सकते हैं या प्रीमियम पे कर सकते हैं, तो अब हम उसे सीखते हैं। सो गाइज अब हम देखते हैं कि जब भी हमें रिडेम्पशन करना है तो अगर पार पे करेंगे मतलब क्या होता है, सौ की चीज़ के सौ रुपये ही देने, ठीक है। तो अगर हमारे पास लेट करो हज़ार डिबेंचर हैं और हमने सौ रुपये की चीज़ सौ रुपये में दे रहे हैं तो क्या एंट्री पास होगी। सबसे पहले हमारे जो भी डिबेंचर होते हैं, जैसे टेन परसेंट जो भी मैंने आपको बताया रेट आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, डिबेंचर अकाउंट डेबिट टू किसको देने हैं उसको क्रेडिट करेंगे, तो हमें देने हैं डिबेंचर होल्डर को, कितना, हज़ार इंटू हंड्रेड एक लाख रुपए, ठीक है। अगर यही प्रीमियम पे देना होता तो हम क्या करते, टेन परसेंट डिबेंचर अकाउंट हज़ार इंटू हंड्रेड एक लाख रुपए, लेकिन हम उसे प्रीमियम भी दे रहे हैं तो प्रीमियम भी हमारे लिए नुकसान है, तो हम लिखेंगे प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन अकाउंट। अगर दस रुपए के साथ प्रीमियम दिया होता एक लाख सौ हज़ार डिबेंचर पर, तो हज़ार इंटू दस कितना होता गाइस, इजी सा है दस हज़ार। तो आज की डेट में फिर डिबेंचर होल्डर को कितना पैसा मिलता है, एक लाख या एक लाख दस हज़ार, तो एक लाख दस हज़ार, क्योंकि प्रीमियम भी उन्हें मिलेगा। तो ये होता ड्यू एक लाख रुपए से तब जब पार पे देते, प्रीमियम पे देंगे तो प्रीमियम अकाउंट, क्योंकि हमारे लिए नुकसान की बात है, हम दस हज़ार को डेबिट करेंगे, यानी कि जो भी प्रीमियम का अमाउंट है नंबर ऑफ डिबेंचर, ठीक है। तो ये होती है रिडेम्पशन की एंट्री। इसके बाद होती है लास्ट एंट्री, जब आप डिबेंचर होल्डर को पैसा देते हो तो debenture holder account debit to bank account. भाई जितना पैसा बोला है देने का, एक लाख दस बोला है तो एक लाख दस दोगे, एक लाख बोला है तो एक लाख दोगे, तो एंट्री उतने ही अमाउंट से होगी। एंट्री क्या होगी, डिबेंचर होल्डर को डेबिट करना है और बैंक से पैसा निकल रहा है तो बैंक को क्रेडिट करना है। इसके बाद हमारी लास्ट एंट्री होती है गाइस, जब हम डीआरआर यानी कि जो हमने फर्स्ट एंट्री में अपना डीआरआर बनाया था उसे अब हमें ट्रांसफ़र करना है, तो यानी कि जो हमने डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व बनाया था उसे हमें ट्रांसफ़र करना होता है किसमें, जनरल रिजर्व अकाउंट में, ठीक है। हम वही पैसा ट्रांसफ़र कर देते हैं जनरल रिजर्व में, ये लास्ट एंट्री होती है। बट कितना पैसा, जो भी करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग है उसका टेन परसेंट, यानी कि अगर आपने लेट करो दस लाख के ऊपर डीआरआर बनाया, ठीक है, कितना बनेगा, एक लाख रुपए।
राइट। लेकिन आप इस साल सिर्फ आपने पे करे पाँच लाख और नेक्स्ट ईयर पे करोगे पाँच लाख डिबेंचर्स के, तो इस साल पाँच लाख का जो भी आपका टेन परसेंट होगा, यानी कि इसका फिफ्टी परसेंट, आपने डीआरआर में एक लाख ट्रांसफर किया था ना, और अभी हम डिबेंचर कैसे दे रहे हैं, इस साल पाँच लाख दे रहे हैं, अगले साल पाँच लाख, तो यानी कि इस साल के पचास हज़ार डीआरआर के पैसे रखे हैं और नेक्स्ट ईयर के पचास हज़ार। तो हम जितने के डिबेंचर्स देते हैं उसी के हिसाब से हम डीआरआर का पैसा जनरल रिजर्व में डालते हैं। तो यहाँ पे पचास हज़ार से एंट्री होगी। अक्सर स्टूडेंट्स इस चीज़ में गलती करते हैं, तो आपको ये कंसेप्ट अपना क्लियर रखना है। आप पूरा एक लाख का डीआरआर तो बनाओगे, लेकिन जब जनरल रिजर्व में ट्रांसफ़र करने की बात आएगी तो आप सिर्फ उतना ट्रांसफ़र करोगे जितने के करंट ईयर की आउटस्टैंडिंग डिबेंचर की पेमेंट हुई है, ठीक है। सो आई होप गाइज आपको समझ आया होगा। इसके साथ एक एग्जाम्पल भी ट्राई करेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए जुड़े रहिए और अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.